हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, learning platform visual art and GK tutorial पर आपका स्वागत है। दोस्तों, चित्रकला और मूर्तिकला के एक हज़ार प्रश्नोत्तर की श्रृंखला का ये फोर्थ पार्ट है। अगर आपने पहले के तीन पार्ट नहीं देखे हैं वो ज़रूर देख लें, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और श्रृंखला अगर आपको पसंद आ रही है तो कमेंट करके बताइएगा, लाइक कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर काफ़ी सारे मोर देन 750 वीडियो आपको मिल जाएंगे जो आपकी कला परीक्षा में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। आइए देखते हैं फोर्थ पार्ट के क्वेश्चंस और उसमें से कितने प्रश्न आपको सही आते थे वो आप कमेंट करिएगा, इससे आपको एक अपना भी अनुमान हो जाएगा। यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 76 से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 76 है, चित्र में कितने तत्व होते हैं? तो मैं आपको नाम बता देती हूँ तत्वों के: रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत और अंतराल। ये होते हैं छह तत्व चित्र में। आंसर है यहाँ पर option D. Question number 77 है, निम्न में से क्या चाक्षुष तत्व नहीं है? ये चित्र के परिप्रेक्ष्य में पूछा गया है। तो रेखा जो होता है वो चाक्षुष तत्व नहीं होता है चित्र में। आंसर है यहाँ पर option B. Question number 78 है, वर्ण की सघनता की द्योतक होती है। वर्ण की सघनता किसकी द्योतक होती है पूछा गया है। तो वर्ण की सघनता जो होती है वो होती है शुद्धता की द्योतक, शुद्धता दिखाती है वर्ण की सघनता। आंसर है 78 का option D. Question number 79 है, कलाकार जहांगीर सबावाला को भारत सरकार ने पद्मश्री सम्मान से किस वर्ष अलंकृत किया था? तो जाने माने कलाकार हैं जहांगीर सबावाला, इनका जन्म हुआ था 1922 में मुंबई में, और वर्ष 2011 में मुंबई में ही इनकी मृत्यु हो गई थी। और इनका जो, इनको जो पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हुआ था वो मिला था 1977 में, 1977 में। आंसर है ऑप्शन बी। और इनके कई प्रसिद्ध चित्र हैं, trapped lake, the source, impending storm, golden orange, इस तरह के कुछ इनके प्रसिद्ध चित्र श्रृंखलाएं रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 80 नंबर 80, पेरिस में कृष्ण रेड्डी ने छापा कला की किस विधा में निपुणता हासिल की?
तो कृष्ण रेड्डी जी ने एटेलियर सेवनटीन से तकनीक सीखी थी, वो थी इंटेग्लियो। लेकिन यहाँ पर इंटेग्लियो नहीं है तो आप इसमें एचिंग को मार्क कर सकते हैं। वैसे उन्होंने सीखा था इंटेग्लियो जो एचिंग में ही तकनीक थी। और कृष्ण रेड्डी जी पर मैंने विस्तृत वीडियो बनाया है प्रश्नोत्तर का भी और उनका पूरा कला परिचय का भी, तो आप प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा या आप मेरे उसमें देखिएगा, आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी, आप ज़रूर देखिए, उसमें आपको काफ़ी चीज़ में डिटेल में मालूम चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 81 है, सिंधु घाटी सभ्यता तथा संस्कृति काल के चित्र के प्रमाण किस पर अधिक मिलते हैं? यहाँ अधिक पूछा गया है। देखिए, पात्रों पर, ठप्पों पर, मनकों पर, इन सब पर मिलते, दीवारों पर तो नहीं मिले हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मिले हैं वो जो उनके ब्लॉक्स होते थे जिनसे वो सील का काम करते थे, सील यानी ठप्पे, इन पर सबसे ज़्यादा चित्र के प्रमाण मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82 नंबर, चित्र भारत माता कहाँ संग्रहित है? तो चित्र है जो भारत माता उसे बनाया था अवनींद्र नाथ टैगोर जी ने 1905 में। अवनींद्र जी पर मैं कला यात्रा का वीडियो बना चुकी हूँ, जल्दी प्रश्नोत्तर का वीडियो भी आएगा। तो 1905 में उन्होंने चित्र बनाया था भारत माता। ये जो चित्र है ये है विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता में, विक्टोरिया एंड अल्बर्ट हो गया है, विक्टोरिया मेमोरियल होगा यहाँ पर, विक्टोरिया मेमोरियल म्यूजियम कोलकाता में। कभी-कभी म्यूजियम का नाम ना आकर शहर का नाम भी आता है, तो याद रखिए कोलकाता में इनका ये चित्र संग्रहित है। क्वेश्चन नंबर 83 है, चित्रतल पर कोई चिन्ह अंकित करना क्या कहलाता है? चित्रतल पर कोई चिन्ह अंकित करना अंकन कहलाता है। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, अंकन। क्वेश्चन नंबर 84 है, वर्ष 1965 से 67 के मध्य बने स्याही और मोम रंगों के चित्र बनाकर किस कलाकार ने ख्याति हासिल की? तो 65 से 67 के बीच मोम और स्याही से जो चित्र बनाए वो बनाए थे राम कुमार जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी। कई बार बहुत सी चीज़ें सिमिलर हो जाती हैं, कई और लोगों ने भी बनाया, लेकिन यहाँ पर वर्ष मेंशन करके पूछा गया है। तो राम कुमार जी ने बनाए थे 67, 67, 65 से 67 के बीच, और उसमें काफ़ी प्रसिद्धि मिली थी और इनकी जो बनारस श्रृंखला है वो काफ़ी प्रसिद्ध रही है। क्वेश्चन नंबर 85 है, दांडी मार्च लीनो कट में किस कलाकार ने निर्मित किया है? दांडी मार्च एक प्रिंट है जो लीनो कट में बनाया है, इसे बनाया है नंदलाल बोस जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी, ये 1930 में बनाया है इन्होंने लीनो कट में।
और नंदलाल बोस जी का जो टाइम पीरियड था वो था 1882 से 1882 से 1966, ये टाइम पीरियड था नंदलाल बोस जी का। क्वेश्चन नंबर 86 है, द मैसेंजर जो वर्ष 2011 में किस कलाकार द्वारा निर्मित कलाकृति है? तो द मैसेंजर कलाकृति जो है इसे बनाया था उन्नीस सौ सर वर्ष 2011 में भारती खेर जी ने। आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए। इनका जन्म हुआ था 1969 लंदन में और ये 23 वर्ष की उम्र में भारत आ गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87 नंबर का, सी एन एस पटनायक द्वारा निर्मित कृति फ्रॉम द मार्केट कहाँ संग्रहित है? तो फ्रॉम द मार्केट ये कृति जो है पटनायक जी द्वारा बनाई हुई, ये बिरला कला और संस्कृति अकादमी में संग्रहित है। आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए, बिरला कला एवं संस्कृति अकादमी जो है, और ये है कोलकाता में, याद रखिए ये कोलकाता में है, यहाँ पर ये संग्रहित है। क्वेश्चन नंबर 88 है, किस वाद के कलाकार अवचेतन मन की क्रियाओं पर चित्रण करते थे? अवचेतन मन की क्रियाओं पर चित्रण करते थे और उससे प्राप्त जो अवचेतन मन से प्राप्त जो विरोधी प्रेरणा जो होती थी उसको वह एकात्म रूप देने का प्रयत्न करते थे और तर्कशास्त्रीय विरोधी तत्वों में समन्वय स्थापित करना चाहते थे। तो ये काम करते थे अति यथार्थवादी कलाकार, अवचेतन मन पर काम करते थे। ऑप्शन बी है। और काफ़ी प्रसिद्ध अति यथार्थवादी कलाकार हैं डाली, जिनको सब जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 89 है, फर्डिनांड होल्डर का संबंध किस वाद से था? फर्डिनांड होल्डर जो थे वो थे स्विस में इनका जन्म हुआ था, स्विस के बर्न में, और ये थे अभिव्यंजनावादी कलाकार। आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए, अभिव्यंजनावादी कलाकार थे और उनका टाइम पीरियड था 1853 से 1918। यहाँ लिख देती हूँ मैं, 1853 में इनका जन्म हुआ था और 1918 में इनकी मृत्यु हो गई थी। और इनका जन्म हुआ था स्विस में के बर्न में, स्विट्जरलैंड के बर्न में। क्वेश्चन नंबर 90 है, बच्चों के लिए पुस्तक when God first made the animals और he made them all the lives, ये किस कलाकार द्वारा लिखित हैं? तो बच्चों के लिए पुस्तकें लिखी हैं, इलस्ट्रेशन किया है और, अ, उन्होंने मूर्तिकला की है, छापा कला में काम किया है, चित्रकला की है, म्यूरल्स बनाए हैं, ये सारे काम किए हैं सुब्रमण्यम जी ने। आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी, सुब्रमण्यम जी पर मैंने कला यात्रा का प्रश्नोत्तर का वीडियो बनाया है, अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप वो जरूर देख लें। और दोस्तों देखते देखते इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न मैं ढूंढ ढूंढ कर आपके लिए लाती हूँ ऑथेंटिक बुक्स से। क्वेश्चन नंबर 91 है, अमरावती स्तूप के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो अमरावती के जो स्तूप है अभिलेख हैं अमरावती स्तूप के, वो मौर्यकालीन थे और ये लिखे गए थे ब्राह्मी में। आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी, ये ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। और सातवाहनों के समय आंध्र शासकों द्वारा ये निर्मित किए गए थे अमरावती के स्तूप, शुंग काल के हैं ये। क्वेश्चन नंबर 92 है, जीवन से संत्रस्त अठारह सौ इक्यानवे में और वंचित आत्मा अठारह सौ बयानवे में, ये किस कलाकार के चित्र हैं? तो ये दोनों ही जो चित्र हैं इसे बनाया है फर्नीलैंड होल्डर ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन डी, होल्डर जी द्वारा बनाए गए चित्र हैं। अभी मैंने आपको बताया कि इनका जन्म हुआ था स्विज स्विट्जरलैंड के बर्न में, अभिव्यंजनावादी कलाकार हैं और अठारह सौ तिरपन में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर 93 है, किस कलाकार ने कहा है कि हमारे चित्रकारों ने कल्पना लोक को झरोखों से झाँक झाँक कर काफी देखा, अब कुछ समाज का भी सहवास उन्हें करना चाहिए। तो ये बात जो कही थी, ये कही थी कलाकार भूर सिंह शेखावत जी ने। आंसर यहाँ पर ऑप्शन है, राजस्थान के प्रसिद्ध कलाकार थे। 1914 में इनका जन्म हुआ था बीकानेर में और वर्ष 1966 में इनकी मृत्यु हो गई थी और बीकानेर में इनका जन्म हुआ था। और ये स्टेटमेंट उन्होंने दिया है कि हमारे चित्रकारों ने कल्पना लोक को झरोखों से झांक झांक कर काफ़ी देखा, अब कुछ समाज कुछ समाज का भी सहवास उन्हें करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 94 है, मामल्ल शैली में कितने प्रकार के मंदिरों का निर्माण होता था? तो मामल्ल शैली जो है ये द्रविड़ शैली का ही रूप थी, क्योंकि वहाँ की जो शैलियाँ थी वो वहाँ के राजा जो थे शासक उनके नाम पर थी। ये मामल्ल शैली जो है वहाँ के शासक थे उनके नाम पर है और इसमें दो प्रकार के मंदिरों का निर्माण होता था। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए, दो प्रकार के रथ मंदिर और मंडप मंदिर इसमें बनते थे। क्वेश्चन नंबर 95 है, भारत में कोलाज प्लेट छपाई प्रक्रिया की शुरुआत किस कलाकार द्वारा हुई? तो भारत में कोलाज प्लेट छपाई प्रक्रिया की शुरुआत हुई थी कंवल कृष्ण जी द्वारा। आंसर है ऑप्शन डी, कंवल कृष्ण जी। और ये दिल्ली शिल्पी चक्र के सदस्य रहे और इनकी पत्नी देवयानी कृष्ण वो भी कलाकार थी। क्वेश्चन नंबर 96 है, बीमार लड़की मृत्यु का कमरा ये किस कलाकार द्वारा निर्मित चित्र हैं? तो ये दोनों ही चित्र जो बनाए हैं ये बनाए थे एडवर्ड मुंक ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी, एडवर्ड मुंक द्वारा बनाए हुए चित्र हैं ये। और इन्होंने बनाया था मृत्यु का कमरा, मृत्युशैया, मृत आत्मा और मृत माता। और ये अभिव्यंजनवादी कलाकार थे। इनका टाइम पीरियड था 1863 से 1944, इनका टाइम पीरियड था।
क्वेश्चन नंबर 97 है, चित्र को रंगभूमि रंग को चित्रभूमि पर लगाकर एक प्रवाह उत्पन्न करना क्या कहलाता है? तो रंग को चित्रभूमि पर लगाकर एक प्रवाह उत्पन्न करना, ये जो प्रोसेस होती है उसे कहा जाता है अनुक्रम। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, अनुक्रम, ये कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 98 है, चित्रकला में चतुर्थ आयाम को किसने बताया है? तो चित्र चित्रकला में जो चतुर्थ आयाम है इसे बनाया था रशियन कलाकार, बताया था मिखेल लारियोनोवा ने। आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी, मिखेल नारिया लारियोनोवा, ये थे रशियन कलाकार, इन्होंने चित्रकला में चतुर्थ आयाम को बताया था। क्वेश्चन नंबर 99 है, वर्ड्स एंड लाइंस ये पुस्तक के लेखक कौन है? तो वर्ड्स एंड लाइंस ये पुस्तक लिखी है एफ एन सुजा जी ने। आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए, ये पेग था जो ग्रुप, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप, उसके सचिव थे, संस्थापक सदस्य थे और ये आ, कम्युनिस्ट पार्टी के भी सदस्य रहे थे, भारत छोड़ो आंदोलन में उन्होंने भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, पंडरेथन मंदिर कहाँ स्थित है? पंडरेथन मंदिर जो है वो है जम्मू और कश्मीर में। यहाँ ऑप्शन नहीं आ पाया है बाय मिस्टेक। आंसर है यहाँ पर जम्मू और कश्मीर में है ये मंदिर पंडरेथन। तो दोस्तों ये हुए 25 और महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कमेंट जरूर करिएगा, लाइक कीजिएगा और पहले के वीडियो भी आप ज़रूर देख लें। और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर बहुत सारे टॉपिक पर काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो अपनी प्रिपरेशन के लिए देख सकते हैं। अगर आपको उनसे हेल्प मिलती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। गुड लक, जय हिंद।